नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंद्धरमासनमारफ जेस्टमाह की पुरिनिमा जिसे हम जेस्ट बट पुरिनिमा भी कहते हैं इस दिन भी बट सावित्री ब्रत रखा जाता है और महीलाइँ पूजा कर दी हैं लेकिन इस पुर्णिमा का सिर्फ इतना ही महतों नहीं है बलकि ये पुर्णिमा असनान दान की पुर्णिमा भी है और इस पुर्णिमा का अगर पितरी देवों के निमित दान किया जाए तो सीधे तोर से उनको प्राप्त होती है उनको मोख्ष की प्राप्ती होती है तो इस महिमा जितनी बखान की जाए वो कम है पर चलिए जानते हैं इस पुणिमा के दिन आपके एक छोटे से प्रयोग से कैसे आपका भागे पुलट सकता है आपके जीवन में कुछ यहां सकती है सबसे पहले तो पूजा जरूर करें और भगवान स्रीहरी बिश्नु का भी पूजा करें स्रीहरी की पुजा में तूलसी का पत्ता जरूर रखिएगा आपके करियर में तरक्की होगी अच्छा स्वास्त मिलेगा घर परिवार में सुक्सानती कायम रहेगी तूलसी का पौधा इस पूणिमा तिथी को अगर अपने हातों से लगा दें उसकी देख भाल करें त पानी भर कर दान करें तो अतिहुत्तम बाग बगी चे स्कूल विगरेवे मिट्टी के घड़ा में आप पानी रख सकते हैं पुन्नी की प्राप्ती होती है जीवन में खुसा लिया तो तूलसी के पत्ते की इस दिन महत्तो है तो ऐसे में आप तूलसी जी में एक लोटा जल डाल कर अरपित करें तो पूरे मह जौसनान करने का फल है वो इससे आपको मिल जाता है सनातन धर में तूलसी का पौधा सबसे ज़्यादा पुजनी माना जाता है और तूलसी के पौधे के प्रयोग से आप काल सब दोस्तक को दूर कर सकते हैं तमाम गरहों की पीडाओं से भी मुक्ति पा सकते हैं आज हम आपको कुछ खास प्रयोग बताएंगे जो आपके भागे को भी चमकाएगा और घर के वास्तु को भी सही करेगा देखिए तूलसी को भगवान विश्नु की प्रिया माना जाता है और हमेसा उनके सिर पर ही रहती है तो जो बैक्ति हरोज त सवाथ करता है उसका ना सिर्फ स्वास्त अच्छा आता है बलकि नरक से भी मुक्ति मृंती है तो तूलसी का सेवन कैसे करना आप तरीके सवाल है देखिए तूलसी के वैसे तो आप बहुत तरह के चाय बनते हैं काढ़ा पी सकते हैं लेकिन जब अगर आप पूजा पाट क पिर उनके माथे पर ही सजाईएगा और तुलसी की मंजरी अगर आपके वी जैसे कि इस मौसम में आ जाते हैं तो उसको आप उतार कर भगवान स्री हरी को या भगवान स्री किष्ण को और पित करें तो ऐसे इससे क्या होता है आपके जीवन में कभी किसी चीज की कमी नहीं होती जिस चीज की चाहत है वही पूरी होती है बस मन से उस चीज को चाह लीजिए तो आज हम तुलसी के विसेस परियोग बताएंगे जो आपके भागे को भी बदलेगा और घर में सुकसानती लाएगा स्वभागे प्राप्त होगा तो चलिए जानते हैं सबसे पहला प परियोग करें प्रीठे के नीचे जो तुलसी का गिरा हुआ है यह पिर आपने पहले से तोड़ का रख तो ंस deze को पत्ते पहले तो भगवान को अर्प्त करें और प liability को आप अपने पर्प में रेता रहता है रख जिए तो धन यह विझा भी और अब है वह पत्त्रारी का बंदूर अच्छ सांधि वहां स्वास्थ तैसे वहां पर यहां किचेरं और شओं के औरल पर यहांगर परेगा काम काँ यह यह करने से घर सक्सांती भी आएगा और स्वास्त भी अच्छा रहेगा और यहां तक कि अगर आप अमोस्यातिती को चावल बना रहे हैं भात जिसको कहते हैं खाना बना रहे हैं तो चावल में बनाते समय दो तुलसी के पत्ते डाल दें तो फिर यह तुलसी का पत्ता भाग्योदे भी करेगा और आपके खाने का कई बार क्या होता है उपरी बला बाधाये ये सभी चीजे परिसान करती है तो उनसे मुक्ति पाने के लिए एक सिंपल सा प्रियोग कीजिएगा अगर आपको लगे कि घर में सुकसानती नहीं है प्रेम भौ कहीं खो गया है उपरी बाधाये बलाएं हैं तब आप आपके घर में जो भी बैक्ति पड़ेसान है उनको तुलसी के साथ पत्ते और साथ काली मिर्च अपनी हाथ में ले और उस बैक्ति को उपर से 21 बार या फिर 7 बार भी सही उपर से नीचे तक उतार ले उल्टा उबारिएगा ओम नमो भगवते वासु दिवाए कहते वे और फिर इसको आप कहीं मिट्टी में दबा दे वैसे अगर आप उबारना नहीं चाहते हैं उतारना नहीं चाहते हैं तो इस काली मिर्च और इस पत्ते को उनको चबाने दे दे, वैसे दांत में तुलसी के पत्ते नहीं चबाए जाते, पारा होता है, अगर वो निगल सके अच्छे हैं नहीं तो काली मिर्च चबा के थूग दे और तुलसी के पत्ते को निगल ले, ऐसा करने से भी कश्ट दूर होते हैं, मुस्किलें कम हो तो पानी के सहारे वो निगल सकते हैं तो यह तो थी simple simple प्रयोग अब हमें खास प्रयोग बताएंगे देखे तुलसी के जो बीज होते हैं वो बड़े काम के होते हैं अगर आपका जॉब में प्रमोसन नहीं है बैपार अच्छा से नहीं चल रहा तेक छोटा सा काम कीजिएग एक सफेद कपड़ा में 16 बीच तुलसी के ले ले अब अपने बैपार अस्थल पर या फिर आप अपने जहां जौब करते हैं मिट्टी में दबा दीजेगा इस बीच को ऐसा करने से आपकी मुस्किलें कम होंगी और जो भी नौकरी बैपार की बाधाएं हैं वो समाप्त होगी और वो एक बार फिर से बहतर चलेगा लेकिन तुलसी के जो इतने सारे हमने आपको टोटके बताया ये तो आपको वैसे अमोसे थी किसी भी दिन आए कर सकते हैं सनिवार के दिन भी कर सकते हैं बहुत सिंपल है लेकिन अगर हम एक छोटा सा परियो की बात करें तो तुलसी जी में अगर आप एक छोटा सा काम करे देखिए सबसे पहली बात तो तुलसी के पत्ते आप फिर से रिपीट कर रहें नहीं तोड़िएगा लेकिन अगर आपकी कोई बिसेस मनो कामना है आपके कोई ऐसी इक्छा है जो लंबे समय से पूरी नहीं हो पा रही है तो एक छोटा सा काम कीजिएगा एक लौंग और एक सिक्का ले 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 तुलसी के पेड़ के पास जाईए ये किसमत को बदलने वाला प्रयोग है और इस सिक्का और लौंग को लेकर हाथ में आपके जो भी मन में कामनाय है उसको बोलिए और इसको उसकी मिट्टी में गाड़ देजिए पहले से सिक्का गाड के रखा है तो उसी सिक्के को निकाल के फिर से यूज कर सकते हैं और नहीं तो आप दूसरा सिक्का ले ले अगर आपके घर में छोटा सा चांदी का सिक्का है तो उसको भी आप परियोग कर सकते हैं तो इसको अब गाडने के बाद आप तुलसी जी को प गैंगए और अगर आपके घर में बच्चे हैं बहुत जिद्द्धी हैं तो ऐसे में उनके आ ultrasi के पथे पॉदेससे प Tr! उनकी स्वासत अच्छा रहेगा जिद्धी धूर होता है और अगर किसी लड़की की साधी जल्दी नहीं हो पा रही है तो तुलसी जी में उनको कहें कि नित दिन जल और पित करें प्रदिक्षना करें तो उनका विवाह जल्दी होता है और अगर आप जो अमोस्य दिती है इस दिन एक छोटा सा काम कीजिएगा आप क्या करना है ना आप इस दिन बैसे तो आप ये प्रयोग आज कोई भी महला हैं पुरुस हैं बच्चे हैं कोई भी ये प्रयोग कर सकता है रात में सोने के पहले एक सिक्का ले ले और कम से कम दो तुलसी का पत्ता तक्ये के नीचे रखकर सो जाए और अगले दिन इसको सिक्के को निकाल कर पास के मंदर मे दान पेटी में डाल दें और जो पत्ता है उसको मिट्टी में दबा दें जीवन की जो मुस्किले हैं जो बेवज़ा की टेंसन है परिसानिया है वो दूर हो जाती है तो जब तुलसी जी को जल और पीट कीजेगा याद रखिए जल में आप कुछ डाले या ना डाले लेकिन एक चुटकी हल्दी जरू डालिएगा और उसमें मीठी बस्तू डाल कर फिर आप तुलसी जी को सीचे तो यकीन मांगने ये भगवान बिश्णू और मा लक्षमी दोनों का ही आसिरबाद बरसेगा और इसके साथ ही अगर तुलसी जी के पेड़ में एक लाल मौली धागा अपनी मनोकावना कहकर हल्का सल लपेट दे तो आप की मनोकावना अतिसिगर पूरी भी हो जाती है पर एक बात याद रखियेगा देखिये सबसे पहली बात तो जो घर की महलाए हैं वह जब तुलसी जी की पूजा करेंगी तो बालों को खुला मत रखियेगा क्योंकि अन्य पूजा की तरह तुलसी की पूजा किसमें अपने बालों को बांध लें जैसे आप तमाम पूजा पाट करते हैं बालों को बांध कर वैसे ही बांध कर ही पूजा करें खुला करके ना करें और दूसरा जब भी आप तुलसी जी में दिया जलागाते हैं दिया बुझ जाए तो उसे वहां से हटा दीजिए जैसे दिया सांथ हो जाता है ना कुछ दे जल के तो हटा दे एक दम से वहीं पर पड़ा हुआ है ऐसा मत रहने दीजिएगा और तुलसी के पत्तों को कभी भी अर्पित कर खाज लो यानि भोग आप अर्पित करने के बाद इसको परसाथ के रूप में गरहन करें जीवन की हर बाद हाए हर मुस्किले समाप्त होगी और यह परसाथ नहीं महा परसाथ है हम आपसे बिदा लेते हैं जानकारी अच्छी लेगे तो प्लीज लाइक कर सब् झाल